प्रदीप भंडारी जी, अब जिस शख्स का नाम सामने आ रहा है मोईद खान का, शमशान पर कब्जा करता है, तालाब पर कब्जा करता है, ग्राम सभा पर कब्जा करता है, नजूल की जमीन, दलितों की जमीन, जो गवर्नमेंट लैंड है ग्राम सभा, उस पर पूरी तरीके से कब्जा कर लेता है। अब जाकर जब इतना जघन्य अपराध उसके नाम के आगे दर्ज हो जाता है, तब शासन प्रशासन को पता चलता है कि मोईद खान कर क्या रहा है। क्या ये फेलियर नहीं है?
देखिए प्राची जी, मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर आपने ऑब्जर्व किया समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता को, उन्होंने पहले के अपने पूरे वक्तव्य में यह तक नहीं कहा कि मोईद खान जो समाजवादी पार्टी का लीडर है उसको हम सस्पेंड करेंगे। अब लॉ क्या कहता है? पॉक्सो एक्ट यह कहता है कि अगर कोई भी पीड़िता कंप्लेन करती है तो पीड़िता के बयान को सही माना जाएगा। अब जो लोग लड़कियों लड़ सकती हूं की बात कर रहे थे, जो लोग पहले लड़कियों की बात करने की बात कर रहे थे, आज वो सब शांत है। अब आप देखिए यहां पे कौन है, ये अगर यहां पे मैं आपको फोटो दिखाऊं तो ये अवधेश प्रसाद है। ये समाजवादी पार्टी के, अपने आप को अयोध्या के राजा कहते हैं, वो अभी तक समाजवादी पार्टी ने इनको सस्पेंड नहीं किया है। अब पॉक्सो एक्ट क्या कहता है कि अगर आप मान लीजिए कोई भी एक्यूज के जान पहचान के होते हैं, मैडम मैं आपके बीच में नहीं बोला था, मैडम आपके बीच में नहीं बोला था, आप मोहित खान के साथ खड़े होइए, मैं अयोध्या की बेटी के साथ खड़े रहूंगा।
फोटो हमारे पास भी है मोदी जी के बीएचयू के रेपिस्टों के साथ, योगी जी के बीएचयू के रेपिस्टों के साथ। ये फोटो हमारे पास भी है, फोटो हमारे पास भी है नड्डा जी की बीएचयू के रेपिस्टों के साथ।
आप मोहित खान के साथ खड़े रहिए, मैं अयोध्या की बेटी के साथ खड़े
ये सब भाजपा
रुक जाइए
रहूंगा।
के
नाहिद जी, प्लीज
मैडम देखिए प्लीज, आप,
रेपिस्ट हैं, फोटो हमारे साथ बहुत है।
रुक जाइए नाहिद जी।
मैंने आपको सुना, आप मुझे सुनिए, आप इतना घबराइए मत।
नहीं, ये विश्व के सबसे बड़े रेपिस्ट आसाराम के साथ मोदी जी की फोटो हमारे पास भी है।
ये अगर आप देखेंगी प्राची जी, ये अवधेश जी है, ये अवधेश प्रसाद समाजवादी पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, जो अपने आप को अयोध्या के राजा कहते हैं।
ये योगी जी की चिन्मयानंद के साथ, रेपिस्ट चिन्मयानंद के साथ फोटो है।
अब कानून क्या कहता है प्राची जी? कानून ये कहता है कि अगर मान लीजिए मोहित खान जो समाजवादी पार्टी का लीडर है, उस पर अगर पॉक्सो एक्ट लगता है तो उसके किसी भी जानकार को, वो किसी से भी मिला हो, उसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए और उसको भी जवाबदेही होनी चाहिए।
ये योगी जी की फोटो चिन्मयानंद के साथ है।
तो यहां पे अवधेश प्रसाद ये नहीं कह सकते कि वो मोहित खान को नहीं जानते, बाजू में हाथ डाल के कोई अनजान व्यक्ति से बात नहीं कर सकता।
ये केशव,
दूसरी बात, akhilesh yadav जी के ट्वीट को देखिए, उन्होंने एक शब्द का प्रयोग किया, कुकृत्य, बलात्कार शब्द का वो प्रयोग नहीं कर पाए। कौन सा ऐसा केस है प्राची जी, मैं चैलेंज करना चाहता हूं समाजवादी पार्टी के लीडर को, आप akhilesh yadav जी के कोई भी ट्वीट को उठा के देख लीजिए जिसमें उन्होंने आरोपी के डीएनए टेस्ट की बात करी, क्योंकि आरोपी मोहित खान है, समाजवादी पार्टी का है, वोट बैंक संभालना है तो डीएनए टेस्ट की बात कर रहे हैं। साथ में प्राची जी ये बड़ी बात हो रही है, ये विक्टिम शेमिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। आप मुझे बताइए, निर्भया से लेके किसी भी केस के अंदर हम जो पीड़िता होती है, लड़की होती है, बलात्कार के केस के अंदर उसके बयान को सही माना जाता है, ये देश का कानून कहता है।
ये बीएचयू के रेपिस्टों के साथ योगी जी की फोटो।
आज akhilesh yadav जी की पार्टी ना बलात्कार शब्द का प्रयोग कर पा रही है। और दूसरी बात प्राची जी, एक चीज कहूंगा, ये यहां तक सीमित नहीं है, इनके पार्टी के लीडर्स एफआईआर के हिसाब से हॉस्पिटल के अंदर जाके कंप्लेंट वापस लेने के लिए धमका रहे हैं, तो ये तो पूरा कॉन्स्पिरेसी हो गई। और प्राची जी, अगर ये आइसोलेशन में होता तो मैं समझ सकता। कुछ ही साल पहले क्या हुआ था ललितपुर के अंदर, एक और समाजवादी पार्टी का लीडर जो है वो एक गैंगरेप के अंदर एफआईआर में एक्यूज पाया गया था।
प्रदीप जी, बलात्कार के तो इतने अनेक और अनेक उदाहरण हैं।
और एक चीज 10 सेकंड में बोलूंगा प्राची जी, ये व्यक्ति 10 सेकंड प्राची जी, ये व्यक्ति अवधेश प्रसाद कौन है? जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो ये समाज कल्याण मंत्री थे, इसके अंदर ये स्कीम लेके आए थे जिसमें ये कह रहे थे कि सिर्फ मुसलमान बेटियों को ही ये पैसे देंगे और हिंदू बेटियों को पैसे नहीं देंगे। तो मेरा सवाल यह है प्राची जी, क्या आज वोट बैंक की वजह से अयोध्या की बेटी के न्याय के खिलाफ समाजवादी पार्टी खड़ी हो रही है?
हिंदू मुसलमान, भंडारी जी, प्रदीप जी, अब कौन वोट बैंक की राजनीति कर रहा है इस पर तो मैं आज चर्चा करूंगी नहीं, क्योंकि आज तो मैं चर्चा करूंगी बेटी के साथ हुए जघन्य अपराध की। आपने कहा कि खुलेआम बेटी को धमकाया जा रहा है, कहां है आपकी सरकार, आपका प्रशासन, आपकी पुलिस के हॉस्पिटल में जाकर दो लोग अभी भी पीड़िता को जाकर धमका रहे हैं?
ऑलरेडी प्राची जी उनके खिलाफ कार्रवाई हो गई है, मोईद खान के घर के खिलाफ बुलडोजर, घर पे बुलडोजर चल चुका है। ये योगी आदित्यनाथ जी की सरकार है, ये वो नहीं सरकार नहीं है जो गायत्री प्रजापति को बचाती है, या ये वो सरकार नहीं है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि लड़के हैं उनसे गलती हो जाती है, या मान लीजिए कि जब लड़कियों को गलती हो जाती है तो akhilesh yadav जी 10 साल पहले जब उनकी सरकार थी क्या कहते थे मीडिया को, जब मीडिया सवाल पूछती थी, अरे अच्छा आप तो सेफ है ना, तो हम हर रेपिस्ट हर बलात्कारी के खिलाफ खड़े होंगे, पर समाजवादी पार्टी सस्पेंड क्यों नहीं कर रही है?
प्रदीप जी देखा था मैंने। नहीं प्रदीप जी, बेटियों को लेकर आप लोग कितने संवेदनशील हैं, ये अनेकों अनेक उदाहरण हमारे साथ हैं। प्रदीप भंडारी जी, बेटियों को लेकर कितनी संवेदनशील तमाम राजनीतिक पार्टियां हैं, तो बहुत सारे उदाहरण मेरे पास हैं। कुलदीप सेंगर का उदाहरण जो बार बार नाहिद लारी खान जी दे रही हैं, हालांकि अब उस पर कार्रवाई हो चुकी है, लेकिन कितनी बड़ी लड़ाई लड़नी पड़ी थी पीड़िता को, ये किसी से
कार्रवाई हुई कुलदीप सेंगर पे, यहां पे इनने क्यों नहीं सस्पेंड किया अभी तक बताइए मुझे।
ये बीएचयू के गुंडे, ये बीजेपी के गुंडे।
छिपा नहीं है। और अभी भी फेल्योर मैं बार बार इसीलिए कह रही हूँ, दो लोग कैसे कामयाब हो गए प्रदीप जी वो पीड़िता को धमकाने में? आपकी पुलिस कर क्या रही थी, आपका प्रशासन क्या कर रहा था?
जो प्राची जी, जो अधिकारी थे जिन्होंने इसके अंदर पाए गए तो उनको तुरंत सस्पेंड कर दिया गया है। हम कभी भी अन्याय के खिलाफ जो रहता है हमेशा न्याय के साथ खड़े रहते हैं। मेरा सवाल प्राची जी यह है कि समाजवादी पार्टी एक बलात्कारी को अभी तक सस्पेंड क्यों नहीं कर रही है, पार्टी से क्यों नहीं निकाल रही है?
ठीक है, अब
मैं कह रहा हूं जब तक कार्रवाई हो रही है।
नाहिद जी इस बात का जवाब दीजिए। बड़ा स्पष्ट सा सवाल है, बड़ा स्पष्ट सवाल है कि मोईद खान के साथ अभी भी आप लोग खड़े हुए नजर क्यों आ रहे हैं?
सीधा सवाल है मेरा।
आपको पीड़िता की चिंता है, आपने मुझसे कहा, इस चिंता को थोड़ा जाहिर तो करिए, कुछ तो कदम अपनी तरफ से उठाइए ना।
प्राची जी देखिए, मुझे भी अनइंटरप्टेड बोलने का टाइम दीजिएगा।
जी।
अभी जो है समाजवादी पार्टी के दो नेताओं के ऊपर नाम आया कि वो लोग पीड़िता के परिवार वालों को अस्पताल में धमकाने गए। मैं फिर कह रही हूँ कि पूरे अस्पताल में सीसीटीवी लगा है। जयसिंह राणा और राशिद चेयरमैन अगर गए वहां पर उनके परिजन लोगों को धमकाते हुए पूरा सीसीटीवी फुटेज निकल आएगा। धमका रहे उसका सीसीटीवी फुटेज निकालिए, दिखाइए, और वाकई अगर धमका रहे तो उनके ऊपर कार्रवाई करिए, और अगर ऐसा नहीं तो ना कार्रवाई करिए। क्योंकि जो मेरी जानकारी और वहां से स्पष्ट जानकारी मेरी ये है कि जयसिंह राणा जिनका नाम लिखा, देखिए बीच में इंटरप्ट ना करिए, उनके भाई की पत्नी नैना 27 जुलाई से वहां महिला अस्पताल में भर्ती है।
मतलब विक्टिम झूठ बोल रही है प्राची जी उनके हिसाब से।
उनको देखने वो जयसिंह राणा अपनी पत्नी और बच्चे के साथ गए थे और वहां से निकल रहे थे और राशिद चेयरमैन की गाड़ी से गए थे।
फिर आप कहती हैं मैं आपको इंटरप्ट करती हूं, लेकिन नाहिद लारी खान जी मुझे दुख होता है, इसीलिए मुझे आपको इंटरप्ट करना पड़ता है।
लेकिन चूंकि वो समाजवादी पार्टी के हैं इसलिए आप उत्पीड़न का कार्रवाई कर रहे हैं।
मैडम मुझे दुख होता है इसीलिए आपको इंटरप्ट करना पड़ता है।
नहीं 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 नहीं, दुख नहीं होता आपको, आपको आपको कान में बोला जाता है इंटरप्ट करिए।
आप सिर्फ और सिर्फ क्या कर रही हैं ना, आप सिर्फ और सिर्फ क्या कर रही हैं, आप पीड़िता को झुटला रही हैं ना।
नहीं नहीं, आपको दुख नहीं हो रहा, आपको कान में दूसरा आदमी आपके ऑफिस से कह रहा है कि इनको इंटरप्ट करिए, इनको रोकिए, तो आप रोक रही हैं।
आप पीड़िता को झुटला रही हैं। अरे बस करिए नाहिद जी, मेरे ऑफिस में क्या हो रहा है, मैं क्या करती हूँ ये जांचने से पहले आपकी पार्टी में क्या हो रहा है, आपका नगर अध्यक्ष क्या कर रहा है, आप ये जान लेती तो यहाँ मुझे बहस ना करनी पड़ती।
आपको कान में बोला जाता है इंटरप्ट करिए, रोकिए, आगे टेलीप्रॉम्प्टर में लिखकर आता है रोकिए, stop Nahid Ali Khan from speaking, तो आप रोकती हैं, टोकती हैं।
मेरे ऑफिस में ताका झाकी करने या मेरे कान में कोई क्या बोल रहा है ये पता करने से पहले आपका नगर अध्यक्ष क्या कर रहा है ये पता कर लीजिए प्लीज।
नहीं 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 नहीं, तो नहीं।